हाय गाइस, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं kimami sewai, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है ये लच्छा sewai. तो यहाँ पर ये बड़ा लच्छा है, इसे हम लोग सबसे पहले तोड़ लेंगे। मार्केट में कई तरीके की sewai अवेलेबल है, जो sewai आपको पसंद हो आप वो sewai ले सकते हैं kimami sewai बनाने के लिए। तो सारी sewai हमने तोड़ लिया है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे। मैंने लिया है यहाँ पर काजू और बादाम, क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है। ड्राई फ्रूट को हम पहले चॉप कर लेंगे। तो इस तरीके से छोटे छोटे भाग में चॉप करिए और उसके बाद फिर हमें एक बर्तन को गैस के ऊपर गर्म होने के लिए रख देना है। उसमें एक चम्मच घी ऐड करेंगे। घी गर्म होने के बाद यहाँ पर हम ड्राई फ्रूट को रोस्ट कर लेंगे, ताकि जो भी नमी हो ड्राई फ्रूट में वो दूर हो जाए और सोंधापन आ जाता है ड्राई फ्रूट में, जिससे कि बहुत ही टेस्टी लगता है kimami sewai. तो ये देखिए हमारा ड्राई फ्रूट यहाँ पर रोस्ट हो चुका है। इसे जो है अब हम लोग बाहर निकाल करके रख देंगे। वापस उसी बर्तन को मैंने फिर से ले लिया है और अब हम इसमें sewai रोस्ट करेंगे। तो एक चम्मच घी का यूज़ करेंगे और फिर sewai डाल करके रोस्ट कर लेंगे। तो काफ़ी sewai ऐसी होती है जो रोस्टेड होती है, यानी मार्केट से ही वो रोस्टेड होती है। तो आप चाहें तो इसे रोस्ट ना करें, लेकिन आप रोस्ट कर लेते हैं ना तो sewai की नमी दूर हो जाती है, थोड़ा सा सोंधापन आ जाता है और sewai आप काफ़ी टाइम तक स्टोर करके रखेंगे तो ख़राब नहीं होगी। इसलिए रोस्ट करना काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो ये sewai हमारी रोस्ट हो चुकी है, इसे भी हम लोग साइड में रख लेते हैं निकाल करके। उसी बर्तन को मैंने फिर से वापस रखा है और इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। पानी गर्म हो गया है, इसमें हम लोग मावा डालेंगे और मावा को यहाँ पर रोस्ट करेंगे। आप चाहें तो बिना पानी डाले भी मावा को रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन पानी डाल देंगे ना तो मावा बिल्कुल भी जलेगा नहीं और अच्छी तरह से रोस्ट हो जाएगा। मिक्स करते हुए तीन चार मिनट तक रोस्ट कर लीजिए। जैसे ही मावा की सोंधी सोंधी से खुशबू आने लगेगी और इस तरीके से हो जाएगा ना ये सूखा सूखा, इसे हम लोग बाहर निकाल करके रख लेंगे। आइए अब हम लोग चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए दो कप हम पानी का यूज़ करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे चीनी। तो मैंने यहाँ पर चीनी की क्वांटिटी कम यूज़ किया है। बात करें वेट की तो सत्तर से अस्सी ग्राम यहाँ पर मैंने चीनी का यूज़ किया है। आपको sewai जितना मीठी चाहिए ना उस हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। मुझे यहाँ पर एकदम हल्की सी मीठी चाहिए, इसलिए मैंने यूज़ कम किया है। मिक्स करते हुए थोड़ी देर तक पका लीजिए। जैसे ही चीनी अच्छी तरह से पिघल जाए और दो तीन उबाल आ जाए ना चाशनी से, उसके बाद जो है यहाँ पर हम लोग कलर के लिए यूज़ करेंगे येलो फ्रूट कलर। बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहते हैं यूज़ करना तो यूज़ करिए या फिर स्किप कर सकते हैं। कलर को भी अच्छे से मिक्स कर दीजिए। फिर हम लोग यहाँ पर sewai डालेंगे और मिक्स करेंगे। ये sewai बहुत ही जल्दी पक जाती है, बिल्कुल भी पकने में टाइम नहीं लगता है। तो अच्छी तरह से मिक्स करिए। एक से डेढ़ मिनट में पक करके sewai तैयार हो जाएगी। आप चाहें तो हल्का सा प्रेस करके चेक कर सकते हैं कि हमारी sewai पकी है कि नहीं। फिर हम यहाँ पर डाल देंगे मावा। मावा को भी अच्छी तरह से sewai में मिक्स कर देंगे। फिर हम लोग गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। ऐड कर देंगे हम लोग इसमें ड्राई फ्रूट जो हमने तैयार करके रखा हुआ था। साथ में यहाँ पर फ्लेवर के लिए थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर इलायची को क्रैश करके यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिक्स कर दीजिए। गाइस, काफ़ी लोग घर में ऐसे होते हैं जिन्हें जो है ना sewai सूखी सूखी पसंद होती है और थोड़ा कम मीठी पसंद होती है। तो ये sewai हमारी तैयार हो गई है। इसे हम लोग थोड़ा सा बाहर निकाल करके रख लेते हैं। उसके बाद फिर हम sewai को जो है थोड़ा सा और मीठी करेंगे और थोड़ा सा गीली करेंगे। तो हम लोग जो है ना दूध को थोड़ी देर बॉईल होने के लिए रखेंगे, उसमें थोड़ा सा चीनी डाल देंगे और फ्रूट कलर हल्का सा डाल करके बॉईल करेंगे और फिर उसे sewai में डाल देंगे। अच्छी तरह से sewai को मिक्स कर दीजिए। आपकी ये sewai जो है ना थोड़ी सी गीली गीली और मीठी बन करके तैयार हो चुकी है। इसे हम लोग सर्व करेंगे। तो sewai को सर्व करने से पहले ना ठंडी होने के लिए रख दीजिए, उसके बाद सर्व करेंगे। बहुत ही टेस्टी sewai लगती है खाने में। डेकोरेट करने के लिए यहाँ पर ड्राई फ्रूट वगैरह का आप यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद है आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद जरूर आई होगी। वीडियो को लाइक करिएगा और अपने घर पे बना करके ट्राई करेंगे। वीडियो कैसी लगी मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.